अस्सलाम वालेकुम Instrument Solutions चैनल से मैं हूं तुहिन। तो हमारा हाथ पे ये cable gland है। तो एक्चुअली मेरे पास बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट था ये cable gland के लिए एक वीडियो बनाने के लिए, तो आज का वीडियो स्पेशली आप लोग के लिए। देखिए ये एक डबल कंप्रेशन का cable gland है। तो ये cable gland दो टाइप का रहता है, एक सिंगल कंप्रेशन का और एक डबल कंप्रेशन का। तो ये एक डबल कंप्रेशन का cable gland है और ये जीरो वन का cable gland है। आप देख रहे हैं इधर देखा जीरो वन, ये cable gland का एक्चुअली साइज रहता है zero one, zero two, zero three ऐसा साइज रहता है। तो आज का वीडियो में मैं ट्राई करूंगा ये cable gland का अंदर क्या क्या रहता है, कौन सा पार्ट रहता है, कौन सा पार्ट का क्या नाम है और कितना साइज का केबल के लिए ये कितना साइज का cable gland यूज करना पड़ेगा, इसका डिटेल्स आज का वीडियो में आपको अच्छे से समझाने के लिए। तो पहले मैं ये एक इंटेक पैकेट है एक्चुअली, अभी आपको पहले इसको काट करके ये cable gland का अंदर क्या क्या रहता है, इसका नाम क्या है, आपको पहले अच्छे से समझा देता हूँ। तो ये आ गया हमारा cable gland. तो देखिए ये जीरो वन का एक cable gland है और ये cable gland के साथ ये एक्चुअली एक ब्रश अर्थ टैग है, ये एक्चुअली अर्थिंग के लिए यूज करना पड़ेगा। और ये हमारा पीवीसी का कवर है, ये cable gland करने के बाद ये कवर इसके अंदर रहेगा, मतलब, अ, इसका वजह से कुछ पानी वानी इसमें नहीं घुसेगा और ये अच्छा भी रहेगा। तो अभी मैं एक एक करके इसको निकल के कौन सा पार्ट्स का क्या नाम है ये आपको अच्छा से समझाता हूँ। देखिए पहले ये निकाल दिया, then अभी दूसरा वाला को निकालता हूँ। देखिए ये भी आ गया, इसका अंदर और कुछ नहीं है। ये एक पार्ट से, एक पार्ट से। तो देखिए ये हमारा cable gland का सारा पार्ट्स हो गया। अभी मैं एक एक करके आपको इसका नाम बताता हूँ। पहले बोल देता हूँ ये डबल कंप्रेशन का एक cable gland है और ये है कंप्रेशन नट है और इसका अंदर एक आउटर सील रिंग आप देख रहे हैं ब्लैक कलर का, ये एक्चुअली आउटर सील रिंग है इसका अंदर ब्लैक कलर का आप जो देख रहे हैं ये।
देन ये है हमारा मेन ग्लैंड बॉडी, ये हमारा जो बॉडी का मेन ग्लैंड वो है, ये इसके साथ रहेगा। देन तीसरा में ये है आर्मर क्लैंपिंग रिंग, देन ये है armour clamping cone, then next में है इनर सील रिंग, ये है इनर सील रिंग। देन ये है निपल एंट्री पार्ट, देन ये है निपल एंट्री सील रिंग और ये है चेक नट, ये लास्ट में रहेगा, मतलब हमारा ग्लैंड को पकड़ के रखेगा ये चेक नट। तो ये है टोटल ऑल केबल ग्लैंड का पार्ट है।
तो आपको और भी इजी तरीका से समझाने के लिए इधर एक ग्लैंड का सारा पार्ट का अलग अलग करके इसका नाम भी लिख दिया। तो ये वाला भी आप देखने के बाद इजी तरीका से आप पहचान सकते हैं ग्लैंड का कौन सा पार्ट का क्या नाम है। तो अभी चलिए मैं आपको एक जंक्शन बॉक्स पे लेके जाता हूँ। तो ये हमारा एक फील्ड का जंक्शन बॉक्स है और इसमें बहुत सारा cable termination हुआ। तो आप देख रहे हैं ये सारा cable termination हुआ और ये केबल के साथ ये जो आप देख रहे हैं ये पीवीसी का जो कवर है, ये कवर, ये कवर एक्चुअली हमारा ग्लैंड को प्रोटेक्ट करेगा वाटर से और बाहर से भी प्रोटेक्ट करेगा। फिर ये हमारा जो पीवीसी का कवर ये लग जाएगा और ये हमारा जंक्शन बॉक्स का अंदर, इसका अंदर cable termination होगा हमारा ग्लैंड के साथ और ये चेक नट ये ग्लैंड को पकड़ के रखेगा। तो नॉर्मली सारा प्लान में सेम प्रोसीड्यूर फॉलो करके ये ग्लैंड पैनल क्या जेबी का अंदर ऐसे लगाना पड़ेगा। और ये केबल ग्लैंड कैसे करता है ये लेके मेरा एक वीडियो है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप चाहिए तो वो वाला भी एक बार देख सकते हैं। तो चलिए अभी आपको दिखाता हूँ कौन सा केबल के लिए कितना साइज़ का केबल ग्लैंड चाहिए। तो देखिए 1.5 स्क्वायर एम एम केबल के लिए जीरो वन का केबल ग्लैंड यूज़ करना पड़ेगा और इसके लिए हमारा जो निपल एंट्री पार्ट है इसका साइज रहेगा 19 एम एम और इसके लिए आपको पैनल का जो प्लेट है वो प्लेट पे 19 एम एम का एक होलसो से ड्रिल करना पड़ेगा। आप चाहिए तो ये एक एम एम या दो एम एम थोड़ा बड़ा भी कर सकते हैं। फिर इसमें आस्ते से आपका ग्लैंड अंदर घुसेगा। देन 2.5 स्क्वायर एम एम केबल के लिए सेम जीरो जीरो वन का ग्लैंड देन 19 एम एम ड्रिल करना पड़ेगा। देन 4 और 6 स्क्वायर एम एम केबल के लिए जीरो टू का ग्लैंड यूज़ करना पड़ेगा और इसके लिए आपको 25 एम एम का ड्रिल करना पड़ेगा। Then ten square M M cable के लिए जीरो थ्री का ग्लैंड यूज़ करना पड़ेगा और ट्वेंटी एट एम एम का होल करना पड़ेगा। देन सिक्सटीन और twenty five square M M cable के लिए जीरो फोर का ग्लैंड यूज़ करना पड़ेगा और thirty two M M hole करना पड़ेगा। देन थर्टी फाइव और फिफ्टी स्क्वायर एम एम केबल के लिए जीरो फाइव का ग्लैंड यूज़ करना पड़ेगा और थर्टी एट एम एम होल करना पड़ेगा। देन सेवेंटी और ninety five square M M cable के लिए जीरो सेवन साइज का ग्लैंड यूज़ करना पड़ेगा और forty three M M hole करना पड़ेगा। Then one twenty square M M cable के लिए जीरो नाइन साइज का ग्लैंड यूज़ करना पड़ेगा और फिफ्टी एम एम होल करना पड़ेगा। Then one eighty five square M M cable के लिए टेन साइज का एक ग्लैंड यूज़ करना पड़ेगा और फिफ्टी एट एम एम होल करना पड़ेगा। Then two forty square M M cable के लिए इलेवन साइज का एक ग्लैंड यूज़ करना पड़ेगा और सिक्सटी थ्री एम एम होल करना पड़ेगा। Then three hundred square M M cable के लिए ट्वेल्व साइज का एक ग्लैंड यूज़ करना पड़ेगा और सेवेंटी फाइव एम एम होल करना पड़ेगा। और आपको एक चीज़ बता दे रहा हूँ, आप चाहिए तो ये होल करने के टाइम वन एम एम या टू एम एम थोड़ा बड़ा करके होल कीजिए, फिर आपको ग्लैंड इजी इजी घुस जाएगा। तो ये हो गया हमारा जो एक केबल के लिए कौन सा साइज़ का एक्चुअली ग्लैंड यूज़ करना पड़ेगा, इसका पूरा डिटेल्स। तो ठीक है, मेरा लगता है आज का वीडियो में डबल कंप्रेशन ग्लैंड का डिटेल्स और कौन सा साइज़ का केबल के लिए कितना साइज़ का ग्लैंड यूज़ करना पड़ेगा, ये सारा आपको आज का वीडियो में अच्छा से समझा दिया। तो मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक दे के मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन को जरूर ऑन कर दीजिए, फिर मेरा नेक्स्ट वीडियो वो भी आपको मिल जाएगा। और कुछ क्वेश्चन होगा तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। धन्यवाद।